अब मेथड है divide by dhavjanka. तो ध्वजांक मेथड से डिवाइड करने के लिए जैसे निखिलम में हम थ्री कॉलम बनाते थे तो वैसे ही यहाँ ध्वजांक के अंदर भी उसी टाइप से थ्री कॉलम बनाएंगे। तो इसके लिए अब यहाँ पर इस ये है डिवाइडेंड और ये है डिविजर। तो डिविजर और डिवाइडेंड को कहाँ लिखते हैं कि सबसे पहले ध्वजांक है वो डिविजर में से लिया जाएगा। तो ध्वजांक है वो हमेशा ही आपको ओनली वन डिजिट का लेना है और वो भी डिविजर का जो यूनिट डिजिट है उसको लेना है। तो यूनिट डिजिट है यहाँ पे टू, तो इस टू को ध्वजांक को यहाँ फर्स्ट कॉलम में यहाँ ऊपर लिखा जाएगा। उसके बाद जो रिमेनिंग डिजिट है वो है इलेवन, इलेवन है वो मेन नंबर होता है उसको यहाँ पे लिखा जाएगा। तो ये यहाँ पे इस डिवाइड की प्रोसेस जब हम करेंगे तो इसमें ये डिविजर का काम करेगा। तो इलेवन है वो हो गया डिविजर यहाँ पे और टू हो जाएगा ध्वजांक। अब जो डिवाइडेंड था उन डिवाइडेंड में से ध्वजांक जब वन डिजिट का हो तो हमेशा ही इस डिवाइडेंड का जो यूनिट डिजिट है वो थर्ड कॉलम में ओनली एक ही डिजिट उतारना है। तो यहाँ पे ये है टू। उसके बाद जो रिमेनिंग ये थ्री डिजिट बच गए फोर हंड्रेड फिफ्टी थ्री, उसको थोड़ा थोड़ा गैप दे करके इस मिडल वाले कॉलम में उतार लेंगे, फोर फाइव और ये थ्री। अब इस इलेवन का डिवाइड करना है। इलेवन का डिवाइड करने के लिए इन सभी डिजिट में डिवाइड करना है इलेवन का। तो इलेवन का डिवाइड करने के लिए जैसे हम डिवाइड की प्रोसेस करते हैं तो सबसे पहले हम फोर को देखते हैं। फोर है वो इलेवन से लेस देन है, इसलिए हम इस फोर को डिवाइड नहीं करके टू डिजिट लेने पड़ेंगे अपने को। तो टू डिजिट है यहाँ पे फोर्टी फाइव, तो इस फोर्टी फाइव को डिवाइड करेंगे इलेवन से और यहाँ पर उसका स्टेप है हम यहाँ पे नीचे लिखेंगे इसके स्टेप्स। तो उसका फर्स्ट स्टेप क्या होगा, फर्स्ट स्टेप ये होगा कि कि फोर्टी फाइव को डिवाइड करेंगे इलेवन से। तो यहाँ से लिखेंगे इसको फोर्टी फाइव डिवाइडेड बाई इलेवन। तो यहाँ पे जो क्वेश्चन है वो इलेवन का डिवाइड करेंगे तो क्वेश्चन है वो फोर्टी फाइव है वो डिवाइड होगा फोर टाइम्स, तो रिमाइंडर आ जाएगा वन। अब इस क्वेश्चन को इस मिडल वाले कॉलम में यहाँ पे लिखेंगे अपने ये फोर और रिमाइंडर को अपन ने यहाँ पे ये टू डिजिट लिए थे फोर्टी फाइव, जितने भी डिजिट अपन फर्स्ट टाइम लेते हैं उनको छोड़ के नेक्स्ट जो डिजिट होता है उससे पहले उसको लिख देंगे रिमाइंडर को। तो रिमाइंडर को यहाँ पे लिखा देंगे वन। अब ये जो वन और थ्री को मिलाने से इसको अपन सेकंड स्टेप में लिखेंगे न्यू डिवाइडेंड। तो सेकंड स्टेप में हो गया ये न्यू डिवाइडेंड, डिवाइडेंड हो गया थर्टीन। उसके बाद लिखेंगे मॉडिफाइड डिवाइडेंड।
तो मॉडिफाइड के अंदर क्या करेंगे कि इस न्यू के अंदर से सब्ट्रैक्ट करेंगे ध्वजांक का मल्टीप्लाई जो यहाँ पे फोर लिखा है उससे करके। तो thirteen minus two multiply four तो ये हो गया thirteen minus eight, thirteen minus eight करेंगे तो ये हो गया फाइव। हमेशा ही हमें जो डिवाइड करना है वो मॉडिफाइड डिवाइडेड में करना है। तो मॉडिफाइड चाहे ज़ीरो आए लेकिन नेगेटिव नहीं आना चाहिए। जब ये नेगेटिव आ जाता है तो अपना स्टेप है वो कैंसिल हो जाता है। ज़ीरो आ सकता है, नेगेटिव नहीं आना चाहिए। तो यहाँ पर ये जो फाइव आया वो पॉजिटिव है। अब सेकंड स्टेप, अब नेक्स्ट के अंदर अब फाइव को डिवाइड करेंगे इलेवन से। अब कई क्या करते हैं कि इलेवन डिवाइडेड बाई फाइव लिख देते हैं, तो वो गलत है। फाइव चाहे इलेवन से लेस देन है, लेकिन अपन इसको लिखते टाइम फाइव डिवाइडेड बाई इलेवन। अब इलेवन से जब अपन फाइव को डिवाइड करेंगे तो यहाँ क्वेश्चन, अब देखो फाइव है वो इलेवन से लेस देन है, तो क्वेश्चन यहाँ पे जीरो बचेगा और रिमाइंडर, रिमाइंडर जो अपना डिवाइडेंड था फाइव एज इट इज़ वो रह जाएगा, ये फाइव। अब इस क्वेश्चन जीरो को यहाँ पे लिख देंगे जीरो। अब जो रिमाइंडर फाइव है वो नेक्स्ट जो डिजिट बचा हुआ एक टू उससे पहले लिख देंगे। अब इस थर्ड कॉलम के अंदर जो भी डिजिट आ जाता है वो अपना लास्ट स्टेप होता है। अगर अपना मॉडिफाइड डिवाइडेंट अब पॉजिटिव आ गया तो ये जो फोर्थ स्टेप होगा वो लास्ट स्टेप होगा। अब जो न्यू डिवाइडेंट है, जो न्यू डिवाइडेंट है फाइव और टू से मिलके बन गया फिफ्टी टू। अब उसके बाद modified, modified forty two sorry fifty two minus, अब टू का मल्टीप्लाई जीरो से करेंगे तो टू मल्टीप्लाई जीरो, तो ये हो गया फिफ्टी टू माइनस जीरो, तो आ गया फिफ्टी टू। तो इस फिफ्टी टू को लास्ट थर्ड कॉलम में लिख देंगे यहाँ पे फिफ्टी टू। अब यहाँ पे जो फोर्टी और ये फिफ्टी टू आए हैं तो फोर्टी है यहाँ पे क्वेश्चन है और फिफ्टी टू है ये रिमाइंडर है। इसको अपने नीचे कॉलम में आप लिख सकते हो कि क्वेश्चन है वो तो है फोर्टी और रिमाइंडर है वो है फिफ्टी टू। तो हमेशा ही जो रिमाइंडर है वो अपने डिविजर से लेस देन रहेगा। तो डिविजर यहाँ वन हंड्रेड ट्वेल्व था जबकि अपना रिमाइंडर है फिफ्टी टू। तो ये क्वेश्चन सही है, आप इसको चेक भी कर सकते हो। अब जो नेक्स्ट क्वेश्चन है वो है one thousand two hundred thirty four को डिवाइड करना है फोर्टी टू से। तो इसके अंदर वही सेम प्रोसेस, इसमें भी अपन थ्री कॉलम। अब फोर्टी टू में से फोर्टी टू में से जो इसका यूनिट डिजिट है वो दो हमेशा एक वन सिंगल डिजिट का लेना है। अब उसके अलावा जो रिमेनिंग डिजिट बच गया फोर वो यहाँ पे, तो ये तो मेन हो जाएगा नंबर और ये टू हो जाएगा ध्वजांक।
इस फोर से हम यहाँ पे जो भी डिजिट लिखे हैं उनको डिवाइड करेंगे और टू से यहाँ पे जो डिजिट आएगा उसको मल्टीप्लाई करके सब्ट्रैक्ट करना होगा। अब इस डिवाइडेंट में से लास्ट जो है फोर यूनिट डिजिट, वो फोर हमेशा ही थर्ड कॉलम में, जो डिवाइडेंट का यूनिट डिजिट होता है वो थर्ड कॉलम में उतारा जाता है एक ही, क्योंकि जब हम ध्वजांक सिंगल डिजिट लेते हैं तो थर्ड कॉलम में डिवाइडेंट में से भी आपको एक सिंगल डिजिट उतारना है। उसके अलावा जो रिमेनिंग डिजिट बच गए हैं वन टू और थ्री, ये मिडिल वाले कॉलम में थोड़ा गैप से वन टू और ये थ्री। अब यहाँ पे इस फोर से यहाँ जो भी डिजिट लिखे गए हैं उनको डिवाइड करेंगे तो फोर से डिवाइड करने के लिए सबसे पहले अपन अगर वन लेते हैं तो वन है वो फोर से लेस देन है, इसलिए इसको डिवाइड वन से तो वन होगा नहीं। अब इन दो डिजिट को लेंगे अपन, तो इन दो डिजिट से मिलके बन गए ट्वेल्व, तो फर्स्ट स्टेप में ट्वेल्व को डिवाइड करेंगे फोर से, तो यहाँ पे क्वोशेंट फोर से डिवाइड करने के बाद थ्री आ गया और जो रिमाइंडर है वो आ गया जीरो। अब इस क्वोशेंट थ्री को थ्री को यहाँ पे लिखेंगे और जो रिमाइंडर जीरो आया है वो जब अपन ने पहले ट्वेल्व लिया था तो उसके जो नेक्स्ट डिजिट है उसे पहले लिख देंगे, जीरो को यहाँ पे लिख देंगे। अब सेकंड स्टेप में जो न्यू डिवाइडेंट बनेगा वो न्यू डिवाइडेंट बनेगा जीरो और थ्री को मिलाने से थ्री, उसके बाद मॉडिफाइड, तो मॉडिफाइड के लिए इस थ्री में से सब्ट्रैक्ट करेंगे टू का मल्टीप्लाई थ्री से, तो टू मल्टीप्लाई थ्री, तो यहाँ पे थ्री माइनस सिक्स, तो ये माइनस का थ्री आ गया। जब ये नेगेटिव आ जाता है तो नेगेटिव आने के बाद जो पहले दो स्टेप हुए हैं वो दोनों ही कैंसिल होंगे, क्योंकि ये जीरो आ सकता है, मॉडिफाइड कभी नेगेटिव नहीं आना चाहिए। तो ये कैंसिल करने के लिए अपने यहाँ पे क्रॉस का निशान लगा के आप दिखाओगे एग्जाम में। अब जो अपना यहाँ पे क्वोशेंट आया था और जो रिमाइंडर जीरो आया था उसको भी ऐसे कैंसिल करना है। अब अगेन अपन डिवाइड करेंगे, वो फर्स्ट स्टेप दोबारा शुरू करेंगे और पहले जब क्वोशेंट थ्री था तो अपना रिमाइंडर जीरो बचा था जिसकी वजह से ये नेगेटिव आया था। अब अगेन डिवाइड करेंगे तो इस क्वोशेंट को ये कम कर देंगे, तो इस थ्री की जगह पे अपन टू लिख देंगे, जिससे रिमाइंडर क्या है ज़्यादा रहेगा। तो अब थर्ड स्टेप के अंदर, थर्ड स्टेप के अंदर अगेन वापस वही डिवाइड शुरू करेंगे, ट्वेल्व डिवाइडेड बाई थ्री। तो इसके बाद यहाँ पे जो क्वोशेंट है, जो यहाँ पे क्वोशेंट है वो टू टाइम्स होगा डिवाइड, और जो रिमाइंडर रहेगा टू टाइम डिवाइड होने के बाद में अब रिमाइंडर यहाँ पे रहेगा फोर, तो इस थ्री की जगह पे अपन यहाँ पे लिख देंगे टू, और जो जीरो था उसको कैंसिल करने के बाद यहाँ पे लिख देंगे फोर। अब फोर्थ स्टेप में जो फोर और थ्री से मिलके जो न्यू डिवाइडेंट आया है न्यू डिवाइडेंड है वो आया फोर्टी थ्री, उसके बाद जो मॉडिफाइड है वो फोर्टी थ्री माइनस, अब टू का मल्टीप्लाई टू से करेंगे तो टू मल्टीप्लाई टू, तो फोर्टी थ्री माइनस फोर हो जाएगा, तो हो जाएगा थर्टी नाइन। अब मॉडिफाइड है वो थर्टी नाइन है, वो नेगेटिव नहीं है पॉजिटिव है, तो इस मॉडिफाइड को डिवाइड करेंगे फिफ्थ स्टेप में again thirty nine divided by four, तो यहाँ क्वेश्चन है वो नाइन टाइम्स हो गया, तो रिमाइंडर हो गया वो थ्री। और फोर का डिवाइड करेंगे थर्टी नाइन में तो नाइन टाइम्स थर्टी सिक्स हो गया, तो रिमाइंडर हो गया थ्री। अब इस नाइन को यहाँ पे लिख देंगे और इस थ्री रिमाइंडर को लास्ट डिजिट बचा हुआ एक इससे पहले लिख देंगे यहाँ पे थ्री। अब सिक्स स्टेप में थ्री और फोर से मिलके जो न्यू डिवाइडेंड बना है वो हो गया थर्टी फोर। अब उसके बाद में जो मॉडिफाइड है वो थर्टी फोर माइनस टू का मल्टीप्लाई नाइन से करेंगे, तो thirty four minus two into nine, तो thirty four minus sixteen, sorry thirty four minus eighteen, तो ये रह जाएगा सिक्सटीन। अब जो सिक्सटीन है वो पॉजिटिव है, तो ये लास्ट के अंदर जब ये सिक्सटीन बचा है और लास्ट डिजिट था ये फोर, तो अब जो लास्ट न्यू डिवाइडेंड के बाद में जो मॉडिफाइड आया सिक्सटीन, ये यहाँ थर्ड कॉलम में यहाँ लिख देंगे, तो ये ट्वेंटी नाइन हो गया, ये क्वेश्चन हो गया और ये हो गया रिमाइंडर। तो इसको आप यहाँ पे नीचे लिख सकते हैं, क्यू आ गया वो ट्वेंटी नाइन और रिमाइंडर आ गया वो आ गया सिक्सटीन। जो नेक्स्ट क्वेश्चन है वो है nine eight seven six five divided by eighty nine. तो यहाँ इसके अंदर अपन उसी तरह कॉलम बनाएंगे। अब यहाँ जो एटी नाइन को यहाँ लिखेंगे तो ये नाइन है, ये ध्वजांक होगा, तो नाइन को यहाँ पे ऊपर लिखेंगे और एट है वो मेन नंबर होगा, तो इस एट को यहाँ पे नीचे, जो कि यहाँ डिविजर का काम करेगा। अब ध्वजांक जब वन डिजिट का है तो इस डिवाइडेंड से जो लास्ट डिजिट फाइव वो थर्ड कॉलम में लिख देंगे फाइव, बाकी जो बच गए हैं ये फोर डिजिट इसको मिडल वाले में थोड़ा गैप देके नाइन एट सेवन सिक्स। अब यहाँ डिवाइड करने के लिए ये ध्वजांक हो गया, डिवाइड करने के लिए एट से डिवाइड करेंगे तो सबसे पहले नाइन है वो एट से ग्रेटर देन है, तो नाइन को डिवाइड करेंगे एट से फर्स्ट स्टेप के अंदर, नाइन डिवाइडेड बाई एट, तो क्वेश्चन रह गया ये वन टाइम्स और रिमाइंडर भी रह गया वन। अब इस क्वेश्चन वन को अपन लिखेंगे यहाँ पे, और जो रिमाइंडर वन है वो देखो अपन ने यहाँ पे नाइन लिया था एक ही डिजिट, तो इसको एट से पहले लिख देंगे वन यहाँ पे। अब जो सेकंड स्टेप है वो हो गया न्यू, जो न्यू डिवाइडेंड, तो न्यू डिवाइडेंड वन और एट से मिलके हो गया एटीन, और जो मॉडिफाइड मॉडिफाइड डिवाइडेड है वो हो गया एटीन माइनस, सॉरी यहाँ पे डिवाइड है वो सेवन से करना था, तो एटी सेवन था डिजिट, मैंने एटी नाइन लिख दिया था, तो यहाँ ध्वजांक का वो सेवन है, तो इस सेवन का मल्टीप्लाई वन से करेंगे तो eighteen minus one into seven, तो एटीन माइनस सेवन, तो एटीन में से सेवन माइनस करेंगे तो रह गया इलेवन। अब इलेवन है वो पॉजिटिव है, तो थर्ड स्टेप के अंदर इलेवन को डिवाइड करेंगे एट से, तो क्वेश्चन हो गया वो वन और रिमाइंडर रह गया थ्री। तो इस वन को यहाँ पे लिखेंगे क्वेश्चन और रिमाइंडर थ्री है वो इस सेवन से पहले थ्री। अब जो ये न्यू बना है वो हो गया थर्टी सेवन, जो न्यू हो गया वो हो गया थर्टी सेवन, और जो मॉडिफाइड है वो हो गया थर्टी सेवन माइनस दो जांक सेवन का मल्टीप्लाई वन से करेंगे तो seven into one, thirty seven minus seven करेंगे तो ये हो गया थर्टी। अब ये थर्टी भी पॉजिटिव है तो इस थर्टी को अगेन डिवाइड करेंगे एट से, तो थर्टी डिवाइडेड बाई एट, तो एट से थर्टी को डिवाइड करेंगे तो क्वोशेंट एट का थ्री टाइम्स ट्वेंटी फोर हो गया, तो यहाँ रिमाइंडर रह गया सिक्स, तो इस थ्री को यहाँ पे लिख देंगे और इस सिक्स को जो नेक्स्ट डिजिट है सिक्स इससे पहले लिख देंगे। तो अब ये सिक्स स्टेप के अंदर जो न्यू है वो बन गया सिक्सटी सिक्स और जो मॉडिफाइड है वो हो गया सिक्सटी सिक्स माइनस, अब सेवन का मल्टीप्लाई थ्री से करेंगे तो सेवन मल्टीप्लाई थ्री, तो sixty six minus twenty one, तो सिक्सटी सिक्स में से ट्वेंटी वन माइनस होंगे तो ये फोर्टी फाइव। अब सेवन स्टेप, अब फोर्टी फाइव अगेन पॉजिटिव है तो फोर्टी फाइव को डिवाइड करेंगे एट से, तो क्वेश्चन रह गया फाइव और रिमाइंडर भी एट फाइव जा फोर्टी, तो रिमाइंडर भी रह गया फाइव। तो ये क्वेश्चन फाइव है वो यहाँ पे लिख देंगे और रिमाइंडर है वो फाइव, ये लास्ट डिजिट है फाइव, इससे पहले लिख देंगे। अब ये लास्ट स्टेप होगा अगर अपना मॉडिफाइड है वो पॉजिटिव आया, तो न्यू है वो हो गया फिफ्टी फाइव, तो modified fifty five minus seven multiply five, तो फिफ्टी फाइव माइनस थर्टी फाइव, तो ये आ गया ट्वेंटी। तो ये जो ट्वेंटी है वो हो गया रिमाइंडर और ये इलेवन थर्टी फाइव ये हो गया क्वेश्चन। यहाँ पे आप लिख दोगे क्वेश्चन और रिमाइंडर, तो इसका आंसर हो जाएगा। अब जो नेक्स्ट क्वेश्चन है उसमें अपने को थ्री डिजिट से डिवाइड करना है। तो एग्जाम में इतना बड़ा क्वेश्चन आता नहीं है क्योंकि दो नंबर में आता है, तो ये इतनी बड़ी कैलकुलेशन नहीं आती है, ओनली टू डिजिट तक ही आता है, लेकिन ये कोर्स में दे रखा है। तो इसका डिवाइड करने के लिए ध्वजांक को हमेशा अपने को एक डिजिट का लेना है, तो ध्वजांक नाइन और ये मेन डिजिट होगा एट्टी सेवन, तो एट्टी सेवन की फिर अपने टेबल बनानी पड़ेगी। वैसे बुक के अंदर सेवेंटी नाइन को ध्वजांक लेके भी किया हुआ है, लेकिन ये जो अपन सारे क्वेश्चन एक ही प्रोसेस से कर रहे हैं तो अपन उसी से करेंगे। ध्वजांक को हमेशा ही वन डिजिट का।
अब यहाँ पे 87 ये मेन डिजिट हो गया और ध्वजांक हो गया नाइन, तो ये हो गया ध्वजांक। तो यहाँ ध्वजांक वन डिजिट का है तो यहाँ लास्ट थर्ड कॉलम में टू आएगा, बाकी जो डिजिट है वो टू वन जीरो फाइव और थ्री ये मिडल वाले कॉलम में आएंगे। अब 87 की जो टेबल है इसके अकॉर्डिंग इसमें डिवाइड करेंगे तो 87 के अकॉर्डिंग ये थ्री डिजिट लेने होंगे, क्योंकि 21 लेते हैं तो 87 से लेस देन है। तो 210 के अंदर जब अपन 87 का डिवाइड करते हैं तो 174, ये इसे लेस देन है, ये इसे ग्रेटर देन हो जाता है। तो फर्स्ट स्टेप के अंदर 210 को डिवाइड करेंगे 87 से, तो यहाँ पे जो क्वोशेंट है वो टू टाइम्स हो गया और जो रिमाइंडर है वो 87 का टू टाइम्स करेंगे तो 174 होगा, तो इसमें से माइनस करेंगे तो रिमाइंडर आ जाएगा 36। तो ये यहाँ पे क्वोशेंट है वो टू यहाँ पे लिखेंगे और रिमाइंडर 36 वो अपन देखो पहले तीन डिजिट लिए हुए हैं ये, तो 36 को इस फाइव से पहले लिखेंगे 36, सॉरी एक डिजिट और था ये वन, तो 36 को इस वन से पहले लिखेंगे। तो यहाँ सेकंड स्टेप के अंदर 36 और वन से मिलके ये हो गया, ये जो न्यू है वो तो आ गया 361 और जो मॉडिफाइड है वो 361 माइनस नाइन का मल्टीप्लाई टू से करेंगे तो नाइन मल्टीप्लाई टू तो ये 18 हो गया। जब 18 इसमें से माइनस करेंगे तो ये हो गया 343। अब जो थर्ड स्टेप है, थर्ड स्टेप में 343 है, इसको डिवाइड करेंगे 87 से, तो 343 डिवाइडेड बाई 87, तो क्वोशेंट, अब क्वोशेंट 343 से जो लेस देन है वो 348 है, 348 तो इसे ग्रेटर देन हो गया है, तो 261 है ये। तो इसका जो क्वोशेंट है क्वोशेंट आ जाएगा ये three times 261 और जो रिमाइंडर है वो इसमें से 261 जब अपन माइनस करेंगे तो ये रहेगा 82 रिमाइंडर। अब फिफ्थ फोर्थ स्टेप के अंदर जो क्वोशेंट थ्री है वो तो अपन यहाँ लिख देंगे और जो 82 है वो इस फाइव से पहले लिख देंगे तो ये हो जाएगा 82। अब 82 और 5 से मिलके ये हो जाएगा 825। तो फोर्थ स्टेप के अंदर जो न्यू है वो आ गया 825 और जो मॉडिफाइड है वो आ गया 825 माइनस, अब 9 का मल्टीप्लाई थ्री से करेंगे तो ये 825 माइनस ट्वेंटी सेवन, इसमें से माइनस करने पर ये हो गया 798। अब ये पॉजिटिव है तो फिफ्थ स्टेप के अंदर 798 को डिवाइड करेंगे अगेन 87 से, तो ये जो क्वोशेंट 798, तो 798 से जो लेस देन है ये 787 है तो ये नाइन टाइम्स है, तो क्वोशेंट आ गया नाइन और जो रिमाइंडर है वो 87 इसमें से माइनस करेंगे तो ये आ जाएगा 15।
अब जो क्वेश्चन नाइन है वो यहाँ पे लिख देंगे और जो रिमाइंडर फाइव है वो इस थ्री से पहले लिख देंगे फिफ्टीन। अब सिक्स स्टेप के अंदर जो न्यू है वो आ गया वन हंड्रेड फिफ्टी थ्री और जो मॉडिफाइड है वो one hundred fifty three minus करेंगे नाइन का मल्टीप्लाई नाइन से तो नाइन इंटू नाइन तो one hundred fifty three minus nine का नाइन से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये एट्टी वन। अब इसमें से ये सब्ट्रैक्ट करेंगे तो ये बच जाएगा सेवेंटी टू। अब सेवेंटी टू को डिवाइड करेंगे अपन एट्टी सेवन से, क्योंकि मॉडिफाइड है तो सेवन स्टेप में सेवेंटी टू को डिवाइड करेंगे एट्टी सेवन से। तो ये सेवेंटी टू है वो इससे लेस देन है तो यहाँ जो क्वेश्चन है वो तो अपना क्या रहेगा फिर ज़ीरो, और जो रिमाइंडर है वो जो डिवाइडेंड था वो एज it is रह जाएगा सेवेंटी टू का सेवेंटी टू। तो यहाँ क्वेश्चन है वो यहाँ पे ज़ीरो लिख दिया, और जो रिमाइंडर सेवेंटी टू है वो इससे टू से पहले लिख देंगे ये सेवेंटी टू। अब ये लास्ट स्टेप होगा अपना, क्योंकि थर्ड कॉलम के बाद जो भी डिजिट लेते हैं उसे जो मॉडिफाइड और न्यू बनता है वो लास्ट स्टेप होता है अगर वो पॉजिटिव आता है तो। अब स्टेप नंबर एट जो न्यू है वो है सेवन हंड्रेड ट्वेंटी टू और जो मॉडिफाइड है वो है seven hundred twenty two minus nine का मल्टीप्लाई ज़ीरो से करेंगे तो seven hundred twenty two minus zero तो ये सेवन हंड्रेड ट्वेंटी टू, तो ये सेवन हंड्रेड ट्वेंटी टू ये हो गया रिमाइंडर और two thousand three hundred ninety हो गया क्वेश्चन। तो अपन यहाँ पे लिख देंगे question two thousand three hundred ninety और जो रिमाइंडर है वो सेवन हंड्रेड ट्वेंटी टू। तो ये इसका आंसर हो गया।